डियर फ्रेंड्स, अभी हम दिखाएंगे कि किस तरह से आप सीपीयू को डिसेंबल कर सकते हैं और इसे असेंबल भी कर सकते हैं। तो किस तरह से करेंगे, सबसे पहले देखते हैं कि ये हम खोल के रखे हैं। सबसे पहले देखते हैं कि ये किस तरह से खोलना है, ठीक है। सबसे पहले देखिए, ये वो जो हमारा कैबिनेट है, कैबिनेट का टू पार्ट्स होता है। एक होता है, देखिए हमारे जो कनेक्टर्स होता है, इनपुट आउटपुट कनेक्टर्स, वो मदरबोर्ड का राइट साइड में जनरली होता है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो कनेक्ट आपको कौन वाला चीज़ खोलना है, देख, देख सकते हैं कि ये जो मदरबोर्ड है, ये जो हमारा कैबिनेट है, फिर से आपको दिखाया जाता है, ये जो कैबिनेट है, ठीक है, कैबिनेट इनपुट आउटपुट जो कनेक्टर्स आप देख सकते हैं, इनपुट आउटपुट कनेक्टर्स, ये जो इनपुट आउट ये वाला आपका जो कवर है इसको नहीं खोलना है, इसका अपोजिट में जो है वो खोलना है, क्योंकि ये वाला आपका मदरबोर्ड से कनेक्शन होता है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए, अब दो स्क्रू हम यहाँ पर खोल के रखे हैं, तो ये भी आपको दिखाते हैं कि यहाँ पर किस तरह से खोला जाता है। तो देखिए ये वाला जो है ये पहले हम खोल के रखे हैं, तो यहाँ पर है, यहाँ पर हम एक स्क्रू से इस तरह के स्क्रू ड्राइवर या कुछ स्पेशल स्पेस स्क्रू ड्राइवर वहाँ से वहाँ से खोल सकते हैं। ये स्क्रू आपको पहले खोल लेना है, ये वाला और ये वाला। खोलने के बाद आपको इस तरह से थोड़ा सा सामने की तरफ अगर खींचेंगे तो ये आसानी से खुल के आ जाता है, ठीक है। ये वाला खोलना आपको याद रखना है कि फर्स्ट ये वाला आपको खोलना है, नीचे वाला जो मदरबोर्ड से कनेक्शन है उसमें को नहीं खोलना है, ठीक है। अब हम इसके पार्ट्स के बारे में जानेंगे, इसमें क्या-क्या पार्ट्स होता है वगैरह क्या-क्या होता है, तो ये सब के बारे में हम आपको बताते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम दिखाएंगे इसमें क्या-क्या पार्ट्स होता है, वो भी आपको दिखाते हैं, ठीक है। आप देख सकते हैं सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है, आप देखेंगे यहाँ पर, तो सबसे पहले जो है ये देख सकते हैं, सबसे पहले क्या-क्या पार्ट्स वो पहले बता देते हैं, उसके बाद हम उसको असेंबलिंग या डिसअसेंबलिंग करके दिखाएंगे, ठीक है। ये जो आप देख पाते हैं ये फ्रंट एक, ये है अपना पावर सप्लाई और एस एम पी एस जिसे बोलते हैं, स्विच्ड मोड पावर सप्लाई। ये जो पावर सप्लाई है, ये पावर सप्लाई से जो वेरियस टाइप्स का देखते देख सकते हैं आप, जो केबल है ये केबल सबको पावर सप्लाई देता है। पावर सप्लाई जनरली आपको देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ D C output volt plus five volt plus twelve volt plus three point three volt plus five volt minus twelve volt plus five volt plus three point three volt, यानी कि प्लस ट्वेल्व से माइनस ट्वेल्व वोल्ट तक पे पावर सप्लाई, जो पार्ट्स को जितना पावर सप्लाई चाहिए वो यहाँ से सप्लाई होता है। इसे हम एस एम पी एस बोलते हैं, स्विच्ड मोड पावर सप्लाई, ठीक है। इसके बाद और भी जो चीज़ है वो भी हमको दिखाई देता है। ये जो बोर्ड है आप देख सकते हैं पी सी बी, राइट, ये पी सी बी और मदरबोर्ड, इसे हम मदरबोर्ड कहते हैं। मदरबोर्ड में बहुत सारा पार्ट्स इसमें लगा हुआ है, जो इलेक्ट्रॉनिकल पार्ट, इलेक्ट्रॉनिक्स पार्ट है, आप देख सकते हैं बहुत सारा पार्ट्स है। ये छोटे जो मेन मेन चीज़ है वो चीज़ आपको दिखाई देते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक सेल दिया हुआ है, हम थोड़ा सा इसको जूम करते हैं तो आपको पता चलेगा कि कौन वाला सेल आपको बता रहे हैं। देखिए यहाँ पर देखिए, यहाँ का तार ये देखिए यहाँ पर एक सेल है ना, देख सकते हैं। ये जो सेल है, ये सेल का क्या काम है वो पहले बताते हैं। ये सेल एक बैटरी होता है, ठीक है। ये सेल क्या काम करता है, हमारे जो कंप्यूटर्स जब ऑफ कर देते हैं तो हमारा घड़ी कैसे चलता है या टाइम कैसे, डेट एंड टाइम कैसे, तो डेट एंड टाइम के लिए ये पर जो हमारा सेल है, ये सेल से डायरेक्ट टाइम और डेट को मेंटेन करता है। क्योंकि जब हमारा ऑफ हो जाता है कंप्यूटर तो इसमें कोई भी करंट नहीं रहता है, तो ये जो हमारा सेल है, ये बैटरी है, यही सेल वो टाइम और डेट को मेंटेन करने के लिए ये सेल से यहाँ से पावर लेता है, ठीक है। तो सबसे पहले देखेंगे कि ये सेल को कैसे खोलते हैं, वो पहले सबसे पहले देख देते हैं कि कैसे इसे डिसेंबल किया जाता है, ठीक है। तो खोलने के लिए देखिए यहाँ पर, खोलने के लिए आप देख सकते हैं यहाँ पर एक स्विच है, यहाँ पर थोड़ा सा छोटा सा स्विच है। इस स्विच को थोड़ा सा आपको इसको पुश करना है, ठीक है। पुश करने के बाद इसे आप बहुत आसानी से खोल सकते हैं। देखिए ये वाला जो है इसको हम आपको दिखा देते हैं किस तरह से, ये जो स्क्रू ड्राइवर से भी हो सकता है या हाथ से भी कर सकते हैं, ठीक है। ये जो हमारा सेल है इसको क्या करेंगे, यहाँ से थोड़ा सा पुश करेंगे, ये जो हमारा सेल है इसको थोड़ा सा ऐसे पुट पुश करेंगे और तो हमारा सेल बहुत अच्छी तरह से निकल आ जाएगा, ठीक है। इसको थोड़ा सा ये सावधानी से करना पड़ेगा, नहीं तो हमारे पास बहुत सारा जो नीडल है ये ख़राब हो सकता है। आपको बहुत सावधानी से करना है। और इसे थोड़ा सा यहाँ पर एक स्विच दिया है, थोड़ा सा इसको खींचना है और इसे हम खोल सकते हैं, ठीक है। तो ये जो सेल है ये हमारा यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये जो सेल है, ठीक है, ये सेल से हमारा जो टाइम और डेट वो मेंटेन होता है कंप्यूटर्स में, ठीक है। आप देख सकते हैं ये जो सेल देख सकते हैं आप, ये जो सेल है इसे कंप्यूटर में डेट और टाइम ये से मेंटेन होता है, ठीक है। तो हम फिर से इसे लगा देते हैं। लगाने के लिए एक ही प्रोसेस है कि ये जो हमारा थोड़ा सा एक स्विच इसे थोड़ा सा इधर खींचेंगे और ये जो पॉजिटिव साइड है ये नीचे की तरफ रहेगा और इस तरह से इसे करके इसे यहाँ पर डाल देंगे। तो मैंने पहले ही दिखा दिया कि सेल को हम कैसे रिमूव कर सकते हैं और इसे कैसे लगा सकते हैं, ये मैंने पहले दिखा दिया, ठीक है। और भी क्या-क्या चीज़ें हम अभी दिखाते हैं।
इसको थोड़ा सा आपका जो यहाँ पर स्विच है ये थोड़ा सा पीछे धकेल के इसको लगा देना है, ठीक है। ठीक है, देखिए बहुत अच्छे तरह से ये हमारा सेल लग गया। तो ये सेल क्या काम करता है, डेट एंड टाइम को मेंटेन करता है, ठीक है, जब हमारा कंप्यूटर ऑफ होता है। तो हम फिर से इसे अभी जूम कर दिए थे, अभी फिर से हम जूम नहीं करेंगे और दिखाएंगे इसमें और भी क्या-क्या चीज़ है, ठीक है। आप देख सकते हैं इसका बगल में अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर जिसे हम रैम बोलते हैं या मेमोरी बोलते हैं, इसके बारे में और बहुत सारा चीज़ बात करेंगे। जैसे ये हमारा रैम है, ठीक है, यहाँ पर देखिए दो रैम है यहाँ पर, ठीक है। रैम को कैसे निकालते हैं या कैसे इंस्टॉल करते हैं वो भी आपको इसमें दिखा देते हैं कि रैम को कैसे खोलना है, ठीक है। खोलने के लिए देखिए हम थोड़ा सा इसे और भी जूम कर देते हैं तो आपको अच्छा से पता चलेगा, ठीक है। ये देखिए जूम, रैम की जगह में हम इसे जूम कर दिया, ठीक है। अभी देखिए हम इसके किस तरह से इसे खोलेंगे। सबसे पहले आपका जो वायर्स है, वायर्स को थोड़ा सा आपको हटा लेना है। ये वायर्स को हम सबसे हटा दिए। अभी हमारे जो रैम है वो कैसे हम इसे खोलेंगे वो आपको दिखाते हैं, ठीक है। रैम को खोलने का क्या प्रोसेस है आप देख सकते हैं, जो दिख रहा है पूरा, थोड़ा सा नहीं दिख रहा अच्छा से, ये तार को थोड़ा सा हटा लेते हैं, ठीक है। अभी देखिए रैम का यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर देखिए दो स्विच है, ये एक स्विच है, ये एक स्विच है बगल में, ये रैम है, एक रैम है और ये एक रैम है, दो रैम है, ठीक है। तो कैसे खोलेंगे, ये जो देखते हुए व्हाइट कलर का हमारा जो स्विच है, ये या नॉच स्विच बोल सकते हैं, ठीक है, इसको हमको राइट साइड में कर देना है, ठीक है। ऐसे करके आपको राइट साइड में करना है तो ये खुल जाएगा, ठीक है, देख सकते हैं, ठीक है। राइट साइड में कर दिए तो ये खुल गया, ठीक है। आप देख सकते हैं, और थोड़ा सा अच्छा से जूम करके दिखाते हैं, देखिए मैं करके थोड़ा सा खुल गया। और लेफ्ट साइड में एक और एक स्विच है, उसे भी आपको लेफ्ट साइड में थोड़ा सा कर लेना है, ठीक है। ये दोनों लॉक है, दोनों लॉक कर खुल जाएगा। और ये रैम को थोड़ा धीरे से पकड़ के आपको थोड़ा सा उठाना है तो ये रैम आपको खुल के आ जाएगा। ये हमारे रैम खुल गया, ठीक है। इसे हम रैंडम एक्सेस मेमोरी बोलते हैं या रैम बोलते हैं। इसमें क्या चीज़ देखने का चीज़ है वो आपको आपको दिखाया जाता है। इसमें क्या देखना है, इसमें देखना है जो रैम है, इसमें रैम में एक कट है यहाँ पर, ठीक है। आपको देखना आपको जो स्लॉट दिया वो कट में ये फिट होना चाहिए, नहीं तो आपको ज़बरदस्ती करेंगे तो ये ख़राब हो सकता है, ठीक है। और एक चीज़ जानना है कि आपको रैम कौन सा रैम लगाना है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा कि यहाँ पर कि, किस तरह का रैम रैम होता है, जैसे D D R one, D D R two, D D R three, D D R four. ये जो रैम है हमारा ये डी डी आर टू है, आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा भी हुआ है आप यहाँ पर देखिए, अगर अच्छा से देखेंगे ये D D R two one G B का रैम है, ठीक है। तो आपको two G B, four G B, eight G B, sixteen G B होता है और उससे भी ज़्यादा भी हो सकता है, ठीक है। तो रैम को लगाने का तरीका एक ही सेम है। आपको अब ये जो कट पोर्शन है, अब इसको ध्यान रखना है कि ये कटिंग है, ये कटिंग में यहाँ पर एक स्लॉट, वो कटिंग इसमें मैच कर जाना चाहिए, ठीक है। अगर आपको दोनों को देखना है कि किस तरह से वो मैच हो रहा है, ठीक है। तो देखिए हम फिर से इसको लगा देते हैं, ठीक है। तो ये वन जी बी का रैम, रैंडम एक्सेस मेमोरी, इसका बारे में और भी हम डिटेल्स में बात करेंगे। तो ये रैम को हम सही से लगा देते हैं। कैसे लगाना है देखिए, सबसे पहले रखना, याद रखना है ये जो नॉच होता है, इसका जो नॉच है, ठीक है, ये नॉच इसमें अच्छा से फिट हो जाना चाहिए। ये नॉच को सबसे पहले हम देखेंगे कि इसमें फिट हो रहा है कि नहीं, उसके बाद हम इसे लगाएंगे। आपको देखना है कि नॉच ठीक से लगना चाहिए, नहीं तो आपको ज़बरदस्ती कुछ भी नहीं करना, नहीं तो ये पिन ख़राब हो जाएगा। और एक चीज़ बताएं, बताया नहीं, यहाँ पर देखिए जो गोल्डन कलर का जो है, ये जो है, ये कभी-कभी रस्ट हो जाता है या कुछ कनेक्शन नहीं होता, तो इसको आपको इरेजर से इसको हम क्या करेंगे, साफ़ करेंगे। इरेजर, इरेजर से जो गोल्डन कलर है ऊपर में नहीं करना है, नहीं तो वो डिस्ट्रॉय हो सकता है। ये गोल्डन को आपको इरेजर से साफ़ करना है, फिर इसको रैम को इसमें लगा देना है, ठीक है। तो लगाने का सबसे पहले आपको नॉच देखना है कहाँ पर है। ये नॉच जो कटा हुआ पोर्शन है, आप देख सकते हैं ये कटा हुआ पोर्शन, इसको यहाँ पर मैच करना है, उसके बाद इसको लगाना है, ठीक है। तो अब देखिए हम किस तरह से इसको लगाते हैं। जैसे इस तरह का आपको नॉच सबसे पहले देखना है, ठीक है, कि ठीक जगह में है कि नहीं। आपको बहुत ही धीरे धीरे लगाना है, नहीं तो आप जल्दी हड़बड़ी में नहीं करना है। ये थोड़ा सा काम को थोड़ा सा ठीक से आपको करना है, जैसे नॉच ठीक जगह में लगे, लगे उसको आपको ध्यान रखना। देखिए इसे डालते ही ये नॉच ठीक जगह में बैठ गया, ठीक है। आपको दोनों तरफ एक ही प्रेशर देना है।
देखिए, ठीक है। और क्या करना है, यहाँ पर देखिए इस तरह से अगर प्रेस करेंगे कोना में तो ये मेरा लॉक जो है अपने आप लग जाएगा, ठीक है। ठीक है, ये लॉक लग गया। इस तरह सेम आपको लेफ्ट साइड में भी करना है। ये जो यहाँ पर है इसको थोड़ा सा प्रेस करेंगे तो ये हमारा जो लॉक है वो अपने आप लग जाएगा, ठीक है। ये देखिए, तो ये लॉक हमारा लग गया, ठीक है। तो इस तरह से हम अपना जो रैम होता है इस तरह से इंस्टॉल करते हैं। ये रैम को भी हम खोल के दिखाते हैं। देखिए ये जो पहले क्या करना है, इसको इसको खोल लेना है क्लिप को। इधर वाला जो क्लिप है इसे भी आपको खोल लेना है, ठीक है। और ये धीरे से आपको यहाँ से निकाल लेना है, ठीक है, निकाल लेना है। और निकालने के बाद यहाँ पर देखिए ये हमारा रैम है, ठीक है। और ये कि क्या रैम है देख लेते हैं। ये वन जी बी का रैम है, देखते हैं स्टार लाइट का रैम है गोल्ड, ठीक है। और यहाँ पर देखिए ये जो पोर्शन है ये गोल्डन कलर, ये जो इसको आपको क्या करना है, रबर से इरेजर से आपको मिटा ले, थोड़ा सा साफ कर लेना। साफ करने के बाद इसको फिर से आपको लगा देना। जो गोल्डन है इसको ऊपर नहीं करना है, सिर्फ गोल्डन जो पार्ट है वो उसको आपको साफ करना है इरेजर से, और इसे फिर से आपको लगा देना है, ठीक है। तो हम यहाँ पर देखा था इसे इस तरह से हम फिर से इसको लगा देते हैं। आपको आपको याद रखना ये जो नॉच है, नॉच जो है वो आपको ठीक से लगाना है, ठीक है। तो देखिए हम फिर से इसे अब यहाँ पर लगा देते हैं। एक ही तरह आपको नॉच को देखना है और इस तरह से आपको यहाँ पर लगा देना है, ठीक है, लग गया। अब क्या करना है, यहाँ पर जो है यहाँ पर आपको यहाँ पर प्रेस करेंगे साइड में तो ये लॉक अपने आप इसमें लग जाएगा, ठीक है। और आप एक चीज़ देखना देखना है कि आपका जो वो रैम है वो ठीक से टाइट होना चाहिए, नहीं तो वो काम अच्छा से नहीं कर पाएगा, ठीक है। ठीक है, देखिए तो ये हमारा रैम अभी दिखाएँ कि किस तरह से रैम को लगाया जाता है, ठीक है। ये छोड़ के और क्या क्या पार्ट्स है उसके बारे में हम बताए थे, ठीक है। ये हमारा मदरबोर्ड हो गया, ठीक है। ये जो हमारा है एक कूलिंग करने के लिए एक फ़ैन है। ये है जो कूलर मास्टर, ये है सीपीयू फैन, इसका नीचे में सीपीयू है, ठीक है। और क्या है, ये है एसएमपीएस, यहाँ पर हमारा हार्ड डिस्क है एचडीडी, और यहाँ पर आप चाहे तो राइटर एच डीवीडी राइटर यहाँ पर लगा लगा सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर नहीं है लेकिन आप डीवीडी राइटर भी लगा सकते हैं। ये छोड़ के भी आप ग्राफिक कार्ड जो होता है ग्राफिक कार्ड भी यहाँ पर लगा सकते हैं, ठीक है। इस तरह से हम दिखाते हैं कि क्या क्या हमारा कैसे फंक्शन करता हुआ हम दिखाएंगे, सही, ठीक है। सबसे पहले हम बात करेंगे एस एम पी एस। अब थोड़ा सा देखते हैं, थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। ये हमारा एस एम पी एस है। एस एम पी एस क्या होता है वो भी पता है, स्विच मोड पावर सप्लाई। ये देखिए स्विच मोड पावर सप्लाई, यहाँ से हम सप्लाई देते हैं एस एम पी एस को। हम पहले भी दिखा दिए कि किस तरह से सप्लाई देंगे 220 वोल्ट। और एस एम पी एस का काम क्या है, एस एम पी एस का काम है माइनस ट्वेल्व वोल्ट से ट्वेल्व वोल्ट तक आपका जो भी पार्ट्स में जो भी जितना भी पावर लगता है वो पावर को हम यहाँ पर ट्रांसफ़र करता है। इसका नाम, इसका काम है एस एम पी एस का। जितना भी पावर लगता है वो एस एम पी एस से जाता है, ठीक है, एस एम पी एस से होके जाएगा, ठीक है। ये होगा काम स्विच मोड पावर सप्लाई या एस एम पी एस का, ठीक है। ये जो हमारा फ़ैन है ये है कूलर मास्टर। ये जो फ़ैन सी पी यू का फ़ैन है, ये क्या करता है, ये ज़ोर से घूमता है और सी पी यू को और गर्म नहीं होने देता है। ये इसका मेन काम है, ठीक है। और क्या है, और अंदर में आप देख सकते हैं यहाँ पर आप बहुत सारा स्लॉट आप देख पाएंगे। मैंने रैम का स्लॉट दिखा दिया है, ठीक है। इसमें पीसीआई स्लॉट होता है, उसमें आप जो भी चीज़ उसमें कनेक्ट कर सकते हैं पीसीआई स्लॉट। और छोड़ के यहाँ पर थोड़ा सा एस एम पी एस के बाद में बताते हैं एस एम पी एस में क्या क्या होता है। एस एम पी एस में अगर देखेंगे तो यहाँ पर जो हमारा हार्ड डिस्क है, ठीक है, हार्ड डिस्क को खोलने का क्या प्रोसेस है वो भी आपको दिखाया जाता है। हार्ड डिस्क का प्रोसेस है, ये देखिए यहाँ पर दो स्क्रू होता है, यहाँ पर एक स्क्रू हम खोल के रखें और स्क्रू अगर इसको हम खोल देंगे तो हार्ड डिस्क को सब बहुत जल्दी बाहर आ जाएगा, ठीक है। आपको दिखाते हैं किस तरह से हार्ड डिस्क को बाहर लाता है। तो इसे हम स्क्रू को खोल, आप दिख रहा है अच्छा से नहीं दिख रहा है, ठीक है, हम और थोड़ा सा इधर करते हैं, नहीं दिख रहा, अच्छा ठीक है, अभी दिख रहा है, ठीक है। तो ये वाला जो चीज़ है, ये वाला हम हार्ड डिस्क को, ये वाला जो हमारा स्क्रू है, स्क्रू को इसको खोलेंगे और हार्ड डिस्क को पकड़ के धीरे से अगर खींचेंगे तो हमारा हार्ड डिस्क यहाँ से निकल के आ जाएगा, ठीक है। यहाँ देखिए ये हमारा हार्ड डिस्क है। तो ये हार्ड डिस्क को हम थोड़ा सा धीरे से पकड़ के इसे बहुत ही अच्छा सॉफ्टली आपको धीरे धीरे काम करना, नहीं तो आपको कोई भी चीज़ डैमेज हो सकता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर हम आपको दिखाते हैं कि किस तरह से हम हार्ड डिस्क को निकालते हैं। और हार्ड डिस्क अभी थोड़ा सा स्लो हो गया, अभी चाहे तो आप एसएसडी भी लगाते हैं, सॉलिड स्टेट ड्राइव, उसमें आपका कंप्यूटर टेन टाइम्स फास्ट हो जाएगा, ठीक है। तो आप हार्ड ड्राइव हार्ड ड्राइव बिल के साथ साथ आप एसएसडी भी लगा सकते हैं, ठीक है। अच्छा, इसमें कैसे कनेक्शन होता है वो भी थोड़ा सा हम आपको बता देते हैं। अच्छा, कनेक्शन हम थोड़ा देख लेते हैं, कनेक्शन में क्या क्या है वो भी हम थोड़ा सा देखते हैं। देखिए ये वाला कनेक्शन है, दो कनेक्शन है, ठीक है। ये जो केबल है इसका हम साटा केबल बोलते हैं। ये केबल साटा केबल मदरबोर्ड से अटैच होता है। देखिए अपने मदरबोर्ड से अटैच है। वो साटा केबल आपका क्या है, इसमें डाटा ट्रांसफ़र करता है, ठीक है। और एक होता है एस एम पी एस से, देखिए एक और आया है, इसमें पावर सप्लाई होता है, पावर सप्लाई और एक डाटा केबल। इसमें सब चीज़ में एक ही होता है, एक में पावर आता है और एक में डाटा ट्रांसफ़र होता है। तो ये वाला जो चीज़ है, ये वाला जो बड़ा वाला है, ये है तब पावर सप्लाई, ये एस एम पी एस से कनेक्शन है। और ये साटा केबल जो है इसे मदरबोर्ड से कनेक्ट है, कनेक्ट है, क्योंकि इस पर हमारा जो भी डाटा ट्रांसफ़र होता है। तो फिर से हम इसे यहाँ पर लगा देते हैं, ठीक है। तो इस तरह से हम इसे बाहर निकालते हैं और इसे डिटैच करते हैं और इसको हार्ड डिस्क को फिर से अपना जगह में लगा देते हैं, ठीक है। लगाने के लिए सेम प्रोसेस है, जो वहाँ पर मेरा था वो स्क्रू को वहाँ पर ला जाना है, लेके आना है और इसको स्क्रू को इस तरह से टाइट कर देते हैं। हम देखा है कि हार्ड डिस्क को हम कैसे अलग कर सकते हैं और चाहे तो हम एसएसडी भी लगा सकते हैं, solid state drive. SSD अगर लगाएंगे तो उसमें आपका कंप्यूटर्स जो है उसमें टेन टाइम्स फास्ट हो जाएगा। तो इस तरह से हम हार्ड डिस्क को खोलते हैं और इसे जो कनेक्शन दिखाए हम, ये एक कनेक्शन होता है, ये जो कनेक्शन साटा केबल है, साटा केबल से कनेक्ट आपका बोर्ड में, जो मदरबोर्ड बोलते हैं, इसको मदरबोर्ड में होता है। और एक जो है वो पावर सप्लाई, वो हमारे एस एम पी एस से यहाँ पर आता है, ठीक है। अभी नेक्स्ट देखेंगे क्या है। नेक्स्ट हम जानेंगे सी पी यू के बारे में, ठीक है। सी पी यू जो होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है, ठीक है। हम इसको पूरा खोल के नहीं दिखाएंगे। सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के लिए ये जो फ़ैन देख रहे हैं ना आप, ये फ़ैन का अगर खोलेंगे तो इसके नीचे में सी पी यू होता है, ठीक है। इसके नीचे एक सी पी यू का स्लॉट होता है, उसमें आपको दिखा सकते हैं कि ये आपका सी पी यू है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। और सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट जो हमारा सी पी यू होता है उसमें बहुत अच्छी तरह से डील करना, नहीं तो आपका सी पी यू ख़राब भी हो सकता है। और कैसे काम करता है अभी आपको बताते हैं, ठीक है। तो हम जब भी अच्छा और एक चीज़ दिखाते हैं, जो हमारा केबल है, ये जो चीज़ केबल, केबल का कैसे कनेक्ट करते हैं वो भी थोड़ा सा हम आपसे बता देते हैं, देखिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम देखेंगे जो मेन एस एम पी एस का जो हमारा, ये तो पहले दिखा दिया है हार्ड डिस्क का जो साटा केबल से और एक पावर एस एम पी एस से कनेक्ट होता है, ठीक है। और देखिए यहाँ पर हमारा जो कनेक्शन है, जो मदरबोर्ड से कनेक्शन है, वो कनेक्शन आपको दिखा दें। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दो कनेक्शन आपको दिखेगा। यहाँ पर देखिए और भी सारा कनेक्शन से ये और भी चीज़ हम लगा सकते हैं जिसमें हम कनेक्शन दे सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए एक तो बड़ा, ये देखिए एस एम पी एस से, अच्छा अब पहले फ़ैन का दिखा देते हैं। ये जो फ़ैन है, ये बाहर वाला फ़ैन, आपको थोड़ा सा और थोड़ा सा इधर करना पड़ेगा। ये जो फ़ैन है, ये फ़ैन का देखिए एक केबल है, ये केबल हम मदरबोर्ड से यहाँ पर से पावर सप्लाई लेते हैं। देखिए मदरबोर्ड से, तो इसको यहाँ पर मदरबोर्ड से ये वाला पावर सप्लाई इसको हम खींचेंगे तो ये कनेक्शन चला जाएगा, ठीक है। और इसे कनेक्ट करने के लिए अब मदरबोर्ड में कहाँ पर कनेक्शन है वो देखिए, यहाँ पर ये जो ब्रिज है, ब्रिज के बगल में आपका कनेक्शन दिखाया गया है, ठीक है। और, और एक चीज़ जो हमारा बोर्ड का कनेक्शन हम दिखा देते हैं, हमारा बोर्ड का कनेक्शन कहाँ है वो आपको दिखाते हैं। देखिए ये जो बोर्ड है हमारा मदरबोर्ड, मदरबोर्ड का मेनली टू कनेक्शंस होता है, ठीक है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक फोर पिन्स का कनेक्शन दिया गया है, ठीक है, एट वोल्ट ये वाला। और एक चीज़ है जो बड़ा वाला, ये ट्वेंटी फोर पिन्स है, आपको थोड़ा सा जूम करके दिखाते हैं, थोड़ा सा जूम कर देते हैं, हम्म, ठीक है। ये जूम करके दिखाते हैं कि यहाँ पर देख सकते हैं आप, यहाँ पर ट्वेंटी फोर पिन का एक, एक स्लॉट है। यहाँ पर देखिए ये मदरबोर्ड से कनेक्शन होता है, ठीक है। ये वाला देखिए ट्वेंटी फोर पिन का एक स्लॉट है, वो मदरबोर्ड से कनेक्शन होता है, ठीक है। और एक, और एक बगल में है, उसे भी हम कनेक्ट कर सकते हैं।
ठीक है। तो ये ट्वेंटी फोर का पिन है, तो ये ट्वेंटी फोर का पिन जो है यहाँ पर हम कनेक्शन कर सकते हैं, ये मदरबोर्ड से कनेक्शन होता है मदरबोर्ड को सप्लाई देने के लिए, ठीक है। और क्या कनेक्शन कनेक्शन हो सकता है, जैसे और भी कुछ हम चीज़ लगाते हैं, ग्राफिक कार्ड वगैरह लगाते हैं, तो उसमें भी हम पावर सप्लाई ये एस एम पी एस से कनेक्ट करते हैं। ये सी पी यू का जो है, ये सी पी यू, ये देखिए ये सी पी यू का जो कनेक्शन है ये भी हम मदरबोर्ड से कनेक्शन लेते हैं। ये सी पी यू का जो भी सप्लाई है कनेक्शन हम लेते हैं मदरबोर्ड से, हम देख सकते हैं यहाँ से। देखिए यहाँ पर ये सी पी यू का कनेक्शन, यहाँ पर मदरबोर्ड में और एक कनेक्शन है, आप थोड़ा सा यहाँ से देखिए, देखिए ये जो कनेक्शन है ये मदरबोर्ड से कनेक्शन है, ये सीपीयू का कनेक्शन यहाँ से ये वाला जो पोर्ट है, यहाँ देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं, और थोड़ा सा जूम करके दिखाते हैं, ये वाला है, ठीक है। तो जो भी हमारा फ़ैन का कनेक्शन है वो मदरबोर्ड से कनेक्शन है, और जो एस एम पी एस है, एस एम पी एस से हमारा हार्ड डिस्क कनेक्शन हो सकता है, डी वी डी कनेक्शन हो सकता है, और हमारा जो ग्राफिक कार्ड है वो कनेक्शन हो सकता है, ठीक है। ये कैसे काम कर सकता है और, और थोड़ा सा चीज़ बताते हैं, जैसे मेमोरी कार्ड जो होता है हमारा रैम रैंडम एक्सेस मेमोरी, तो हम और तो एक चीज़ यहाँ पर दिखाना चाहते हैं, ठीक है। तो ये वाला देखिए, तो मैंने सब दिखा दिया ये फ़ैन कैसे कनेक्शन होता है। और भी चीज़ होता है, जैसे हमारा दो ब्रिज होता है, नॉर्थ एंड साउथ ब्रिज, ठीक है। तो अभी जो हमारा आ रहा है इसमें हमारा नॉर्थ एंड साउथ ब्रिज आप यहाँ पर देख सकते हैं कि नॉर्थ एंड साउथ ब्रिज कैसे काम करता है। हमारा जो सीपीयू होता है, CPU north bridge south bridge सब एक साथ कम्युनिकेट करता है और भी अदर पार्ट्स को डिटेक्ट करता है, ठीक है। तो सीपीयू का मेन काम होता है प्रोसेसिंग करना, यानी कि सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा जो सीपीयू लगा हुआ है इसका दिया हुआ है पेंटियम, पेंटियम टू है, पेंटियम टू। ऐसे सीपीयू बहुत तरह का होता है, जैसे P one, P two, P three and P four, ठीक है। तो पी फोर ये थोड़ा सा और भी फास्ट होता है, पी वन इसे और भी अभी प्रोसेसर जो आया है आ गया है, अभी नया नया आया है, I three, I four, I five, I seven, I nine. I nine processor जो है और भी ज़्यादा फास्ट है। तो अभी, अभी का जो प्रोसेसर आ रहा है वो I nine का प्रोसेसर आ रहा है, ठीक है। और भी देखें एस एम पी एस का और भी कनेक्शन थोड़ा सा दिखाया जाता है। ये हमारे और एक पोर्ट है, देखिए ये पोर्ट का सब एस एम पी एस से यहाँ पर आपको दिख पाएगा कि इसे हम कनेक्शन किए हैं, ठीक है। इस तरह से आप कनेक्शन देख सकते हैं कि जो भी कनेक्शन है हमारा एस एम पी से जाएगा, और फैन का जो कनेक्शन होता है वो जनरली माउस मदरबोर्ड से होता है। तो ये हमारा मदरबोर्ड, ये हमारा फ़ैन, ये सी पी यू फ़ैन, ये हमारा H D D hard disk, और यहाँ पर आप डीवीडी राइटर भी लगा सकते हैं, ठीक है। इस तरह से जनरल फार्मूला है। और हमारा सीपीयू कैसे काम करता है, ये हमारे अंदर में सीपीयू है, नॉर्थ ब्रिज साउथ ब्रिज है, वो तीनों को एक साथ कनेक्ट करके हमारा जो फंक्शंस होता है ये हमारा फंक्शन सब इसमें हो जाता है, ठीक है। इस तरह से हम दिखाएँ कि पूरा पार्ट्स अभी पूरा पार्ट हम सीपीयू को भी नहीं खोलेंगे, ये हमारा जो फ़ैन है इसको कैसे खोला जाता है वो भी हम बता देते हैं, ठीक है। ये फ़ैन है, ठीक है। फ़ैन को अगर सबसे पहले मदरबोर्ड को आपको खोलना है, ठीक है। तो मदरबोर्ड खोलने के लिए आपको देखें यहाँ पर स्क्रू है, ये स्क्रू आपको बहुत सावधानी से खोलना है क्योंकि यहाँ पर बहुत सारा पिन है, ये पिन थोड़ा सा भी डैमेज होगा तो कंप्यूटर आपको नहीं चलेगा, ठीक है। पीसीआई स्लॉट आपको दिखा देते हैं, ये हमारा पीसीआई स्लॉट आप देख सकते हैं, यहाँ पर पीसीआई है, पीसीआई स्लॉट है यहाँ पर, ठीक है। इस तरह का बहुत सारा स्लॉट आप देख सकते हैं जो हम ग्राफिक कार्ड वगैरह और भी कुछ लगाने के लिए हम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। इस तरह से। और इस सेल के बारे में मैंने बता दिया। और हमारा ये CPU, north bridge south bridge और S M P S, hard disk, D V D writer और सी पी यू फ़ैन और this is machine fan, ठीक है। ये फ़ैन हमेशा मदरबोर्ड से कनेक्ट होगा, यहाँ पर देखिए मदरबोर्ड से कनेक्शन है। और ये जो फ़ैन है यहाँ पर भी मदरबोर्ड से कनेक्शन है। और ये एस एम पी एस है, यहाँ पर दो कनेक्शन है, एक है मदरबोर्ड का साथ आप देख सकते हैं, और दूसरा जो साटा केबल से कनेक्शन है मदरबोर्ड के साथ, अपना जो हार्ड डिस्क है उसमें साटा केबल से कनेक्शन है। साटा केबल देखिए यहाँ पर साटा केबल है, इसे कनेक्ट करते हैं हमारा हार्ड डिस्क को, ठीक है। हार्ड डिस्क और अभी भी एस एस डी आ गया, S S D hard disk अभी वन, पहले तो वन ट्वेंटी जी बी, हाँ थ्री ट्वेंटी जी बी इस तरह का हार्ड डिस्क आता था, लेकिन अभी हम टी बी में टेराबाइट में टी बी हार्ड डिस्क लेते हैं क्योंकि उसमें उसमें जो मेमोरी है उसमें बहुत ज़्यादा मेमोरी होता है, ठीक है। तो ये देखिए मैंने अभी हार्ड डिस्क का बारे में बता दिया और हमारा जो कैसे पेरिफेरल्स है कैसे हम कनेक्ट करते हैं वो भी बता दिए। अभी हम फिर से थोड़ा सा डिटेल्स में जाएंगे। अब अभी, अभी हम कंप्यूटर्स में चले जाते हैं और कंप्यूटर्स में क्या-क्या प्रोसेस है कंप्यूटर्स के बारे में थ्योरेटिकल अभी हम बात करेंगे, ठीक है। तो देखिए इस तरह का हम सी पी यू और सी पी यू लगाने के लिए हम अभी इसे खोल सकते थे लेकिन अभी नहीं खोलेंगे, ठीक है। तो ये जो है हम इसे ढक्कन को कैसे लगाते हैं, फिर से ये ढक्कन को ऐसे करके लगा देते हैं। इसे थोड़ा सा और भी समझ लेते हैं। ये हमारा जो नॉर्थ ब्रिज साउथ ब्रिज और सी पी यू ये दोनों मिलके और भी अदर जो पेरिफेरल पार्ट्स है उसमें कम्युनिकेट करता है और उससे काम कर पाता है। C P U central processing unit यही हमारा मेन होता है। अगर हम खोल सकते थे, आपको दिखा सकते थे, तो सबसे पहले ये मदरबोर्ड को खोलना है और पीछे में ये जो हमारा सी पी यू फैन है इसके पीछे से ये नॉब होता है, चार नॉब, वो चार नॉब को हमको घुमाना है। घुमाने से ये हमारा जो फ़ैन है ये खुल के आ जाएगा। फ़ैन हम खोल के रखें, अभी हमको दिखाया था कि फ़ैन कैसे होता है और उसमें एक थर्मल पेस्ट लगा हुआ था वो भी आपको दिखाते हैं।
देखिए ये सीपीयू फ़ैन है, ठीक है। ये सीपीयू फ़ैन कैसे होता है, जैसे पहले बताएं, यहाँ पर जो नॉब है ये मदरबोर्ड के पीछे है, नॉब को खोल देंगे और इसे खोलने से ये पूरा सीपीयू, ये जो सीपीयू फ़ैन है पूरा बाहर आ जाएगा, ठीक है। और ये कनेक्शन मैंने पहले बता दिया, ये मदरबोर्ड से कनेक्ट होता है तो हमारा सीपीयू फ़ैन चलने लगता है। तो यहाँ पर देखिए एक थर्मल पेस्ट लगा हुआ आप देख सकते हैं, ये थर्मल पेस्ट है। ये थर्मल पेस्ट लगाएंगे तो ये सीपीयू के ऊपर बैठ जाता है और इसे हीट सिंक बोलते हैं, जो ये हीट को एब्जॉर्ब करता है, ठीक है। हीट सिंक है और ये थर्मल पेस्ट है, आप देख सकते हैं थर्मल पेस्ट लगाने के भी एक प्रोसेस है, तो वो हम बाद में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो इसे सीपीयू को खोलने के बाद आपको इसके नीचे में सीपीयू दिखेगा, जो एक सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, वो सबसे मेन पार्ट होता है और ब्रेन ऑफ दी कंप्यूटर्स होता है। तो इसे हम सीपीयू सीपीयू बोलते हैं, लेकिन जो मेन होता है ये सीपीयू सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट जो होता है प्रोसेसर, वो एकदम सीपीयू का नीचे में लगा होता है और इसे कूलिंग इफेक्ट करने के लिए ये फ़ैन हम देते हैं, ठीक है। तो देखिए ये हमारा सीपीयू का फ़ैन है, ये हमारा थर्मल पेस्ट है। तो थर्मल पेस्ट भी हम इसे लगा के और भी अच्छा काम कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह से हम पूरा दिखाएं कि हार्डवेयर में क्या-क्या काम होता है, किस तरह से हम कंप्यूटर का असेंबल करते हैं। और पार्ट टू में हम दिखाएंगे कि इस तरह से हम अब ये फ़ैन को खोलेंगे और सीपीयू को कैसे निकालते हैं वो भी हम पार्ट टू में दिखाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले अब इसे हम बंद कर देते हैं। बंद करने के लिए बहुत ईजी प्रोसेस है, आपको यहाँ पर दे देना है, लगा देना है और लगाने के बाद ये जो स्क्रू है इस स्क्रू को टाइट कर देना है। आपको याद रखना कि मदरबोर्ड का जो साइड है उसको कभी नहीं खोलना है, राइट। डियर फ्रेंड, इस तरह से हम अभी देखें कि हार्डवेयर के बारे में हम बताएं और अभी कंप्यूटर्स का और भी थोड़ा डिटेल में जाने के लिए हम अभी कंप्यूटर स्क्रीन में चले जाते हैं। डियर फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कीजिएगा। Thank you everybody for watching this video.